भक्त बंधु और बहनों, आज के अपने इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी छठ पूजा करते समय किन मंत्रों का उच्चारण करना चाहिए और किस जगह पे करना चाहिए। जैसे कि सूर्य को अर्घ देते समय हमेशा इस मंत्र का उच्चारण करना चाहिए, जिससे कि chhath mata और सूर्य देव दोनों लोगों की ही कृपा प्राप्त हो। शाम को बांस की टोकरी में फलों, ठेकुए, चावल के लड्डू से अर्घ का सूप सजाया जाता है। तब पश्चात दीप जलाकर सूप में रखें और सूप को दोनों हाथों में लेकर के इस मंत्र का उच्चारण करते हुए कम से कम 3 बार अस्त होते हुए सूर्य देव को अर्घ देना चाहिए। मंत्र इस प्रकार से है।
ओम ऐं सूर्य सहस्त्रतंसो तेजस्वरसे जगत्पते अनुकंपाय मां भगवताय ग्रह अर्धाय दिवाकरः।
इस मंत्र का उच्चारण सुबह अर्घ देते समय सूर्य भगवान का और संध्या को सूर्य भगवान का अर्घ देते हुए दोनों टाइम आपको इस मंत्र को तीन तीन बार या फिर ग्यारह बार पढ़ना चाहिए। chhath mata का दूसरा मंत्र कार्तिक शुक्ल षष्ठी को यानी कि छठ व्रत के तीसरे दिन सुबह जल्दी उठकर संकल्प लिया जाता है और संकल्प लेते समय इस मंत्र का उच्चारण जरूर करें। संकल्प आपके मंदिर वाले घर में किया जाता है। हाथ जोड़कर भगवान के सामने इस मंत्र का कम से कम 3 बार उच्चारण करते हुए या फिर एक बार उच्चारण करते हुए अपने सच्चे हृदय और निर्मल मन से इस मंत्र का उच्चारण जरूर करें। उसके बाद फिर अपने व्रत को आरंभ किया जाता है।
अध्य अमुक गोत्रो अमुक नमम मम सर्व पाप नाक्षय पूर्वक शरीर निरोगार्थ श्री सूर्यनारायण देव प्रसन्नार्थ श्री सूर्य षष्ठी व्रत कराशी।
इस मंत्र का उच्चारण करते हुए निर्मल कोमल हृदय से भगवान की वंदना करते हुए अपने छठ व्रत को शुरू करना चाहिए।